हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका teams4win में। बात करने वाले हैं अपना आज का जो मुकाबला रहेगा साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का फाइनल मैच है ये। और या तो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी वो जो खिताब का नंबर एक है उनके सामने उसको दो कर सकते हैं, या फिर कोई नया चैंपियन देखने को मिल सकता है, मतलब कि डरबन सुपर जायंट्स। तो इन्हीं दोनों की टीम के बीच में फाइनल होगा। अब क्या कुछ आज के लिए जो है प्रेडिक्शन रह सकते हैं, क्या एनालिसिस आपको देखने को मिलेगा, सारी चीज़ें जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नहीं किया हुआ है फटाफट से कर लो, क्योंकि अभी तक जो मैंने आपको पहले मैच में एक वादा किया था कि साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी मेरे को बड़ा पसंद है टूर्नामेंट और अच्छा जाता है, और वैसा ही हुआ है। अभी तक अपना जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी के मैचेस है वो काफ़ी अच्छे गए। शुरुआत डिसेंट हुई थी, बीच में थोड़ा बहुत लॉसेस भी आए, कुछ मैचेस अपन तीन चार मैच लगातार आ रहे थे, बट उसके बाद में फिर प्रॉफिट वाली लाइन ऐसी पकड़ी कि उससे उतरे ही नहीं। ठीक है, तो ज़बरदस्त रहा है अभी तक ओवरऑल जो टूर्नामेंट की अगर मैं बात करूँ तो, तो आगे भी ऐसे ही आएगा। अभी वुमेन प्रीमियर लीग भी शुरू होगा, पीएसएल भी शुरू होने वाला है, उसके बाद में आईपीएल आएगा। तो जितने भी नए लोग हैं फटाफट से सब्सक्राइब करके रखो चैनल को, एंड साथ साथ Telegram Channel भी, बाकी सारी अपडेट्स टीम्स की अवेज के लिए फटाफट से वो भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी बात करते देखो अपने मैच की, न्यूलैंड्स केप टाउन पर होगा भाई इनका जो फाइनल है, जहां पर कि क्वालिफायर वन खेला गया था और क्वालिफायर वन में सेम चीज़ हुई थी, बैटिंग फर्स्ट ने विन कर लिया था। 52 मैचेस 27 बैटिंग फर्स्ट ने विन किया है। ओवरऑल की बात कर रहा हूँ, 24 बैटिंग सेकंड ने। अब आते हैं ज़रा इस ग्राउंड पर जो रिसेंट मैचेस हुए उसमें क्या हुआ है। देखो ये ग्राउंड ना थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड टाइप रहा है, ये ज़रूर आप ध्यान में रखना, क्योंकि न्यूलैंड्स केप टाउन जाना जाता है रन बनने के लिए, जो पिछले साल हुआ था, बट इस बार वो चीज़ ना कभी देखने को मिली है कभी नहीं देखने को मिली, क्योंकि 157 डरबन ने बनाए थे, उन्होंने डिफेंड कर लिया एमआई केप टाउन के अगेंस्ट में। यहाँ पर 80 बने थे, 6 ओवर में चेज हो गए वो रन, सिर्फ 6 ओवर में, वो भी 100 रन चेज कर दिए थे। वहीं पर थर्ड ऑफ फेब को मैच हुआ, एमआई ने 163 बने, प्रिटोरिया सर 167 बना दिए, दो बॉल रहे थे, आराम से जीत गए। यहाँ पर उतना ही टारगेट था, बट डरबन के भाई साहब घुटने टिकवा दिए सनराइजर्स के बॉलर्स ने। एक सौ छः पर उनको ऑल आउट कर दिया था, बारह विकेट पे चार विकेट स्पिन किया था। ये था क्वालिफायर वन, ठीक है, क्यों कैसा हो गया, हाँ ये था क्वालिफायर वन हमारा। तो ये पिच कुछ ऐसे जहाँ पर पेसर्स भी स्पिनर्स भी दोनों विकेट निकालते हैं। कुल मिलाकर जो विकेट है पेसर्स के उनतीस है और स्पिनर्स के आपको पिछले चार मैच में बीस विकेट देखने को मिलते हैं, विकेट्स दोनों इनिंग में गिरते हैं। अब आते हैं ज़रा प्लेइंग इलेवन के ऊपर। सनराइजर्स ईस्टर्न केप की क्या प्लेइंग इलेवन रह सकते हैं। I think कि डरबन ने जो अभी जोबर्ग के सामने प्लेइंग इलेवन खिलाई और सनराइजर्स ने जो क्वालिफायर वन में प्लेइंग इलेवन खिलाई थी सेम रहने वाली है। I don't think कोई भी इन दोनों टीम्स के बीच में चेंज आपको जो है वो देखने को मिलेगा। डेविड मलन यहाँ से ओपन कर सकते हैं हरमन के साथ में। डेविड मलन 63 बना कर गया भाई पिछले मैच में। उसके बाद में यहाँ से टॉम एबल है, दो इन्होंने बनाए थे। बाकी पूरा टूर्नामेंट बोल सकते हो कि एबल का काफ़ी अच्छा रहा है, तो डेफिनेटली एक स्मॉल लीग के लिए ऑप्शन बनते हैं। हरमन की बात करूँ, डिसेंट पॉइंट्स अभी तक हरमन की तरफ से आ रहे हैं। पिछले दोनों मैचेस इक्कीस बनाए हैं, उससे पहले थर्टी सिक्स थे, उससे पहले भी ऐसा था कि पंद्रह बीस रन थे और एक में सेंचुरी बना चुके हैं। बाकी मार्करम की बात करें, ध्यान रखना बॉलिंग नहीं करा रहा है तो शायद उतना कैप्टन ऑप्शन ना बने, बट मार्करम वो खिलाड़ी है, ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि मार्करम वो खिलाड़ी है जो बड़े मौक़ों पर बड़े रन जो है वो बनाना जानता है।
थर्टी और थर्टी सेवन का स्कोर इनके तरफ से है। बाकी ट्रिस्टन स्टब्स की बात करूं ओवरऑल तो भाई ट्रिस्टन स्टब्स का भी टूर्नामेंट काफ़ी ठीक ठाक सा देखने को मिला है। बाकी फोर्टीन और नाइनटीन है इनके जो पिछले दो मैचेस में रन है। मार्को एंसन <laughs> जब रेस्ट लिया था ग्रुप स्टेज में 71 रन दो विकेट थे, उसके बाद में रेस्ट आया और फिर वापस आया तब दो रन चार विकेट निकाले। डेफिनेटली मार्को एंसन हुआ, बार्टमैन हुआ, वोरल हुआ। इस टीम के जो ये तीन पेसर्स हैं ना, ये तीनों हाईएस्ट विकेट टेकर है और तीनों ही बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं। अच्छे खासे विकेट निकाले भाई यहाँ से बार्टमैन और वोरल ने, और उसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ से मार्को एंसन ने, तीनों ही बॉलर्स इस टीम की सबसे मैं बोल सकता हूँ कि एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर है जो वो बॉलिंग का है, ठीक है। और वहीं पर अगर हम नेक्स्ट बात करें तो पैट्रिक क्रूगर है, स्मॉल लीग के लिए उतना अच्छा ऑप्शन देखो नहीं बनता है। हाँ कभी कभार ऐसा ऐसा कारनामा हो जाता है, बट यहाँ पर तो जैसा मैं बोलता हूँ हर बार ही मैंने इस, इस मैच के बाद में दोनों मैचेस में बताया कि पैट्रिक क्रूगर ने उस मैच में ऐसा था कि बहती गंगा में हाथ धो लिए थे, ठीक है। यहाँ से वैसा वाला काम था आ, क्योंकि सबको विकेट्स मिल रहे थे, टीम को कोई पेसर चाहिए था, क्रूगर को बॉलिंग थमा दी, तीन विकेट इसके नाम भी आ गए। उसके बाद में तो बॉलिंग नहीं कराई और कराई तो सिर्फ एक और कराया था पिछले मैच में। एंड यहाँ से लियम डॉसन और साइमन हार्मर, अब पता है लोग मेरे को ना बोल रहे थे साइमन हार्मर ने जब चार विकेट लिए ना कि तुम बोल रहे थे साइमन हार्मर वैसा बॉलर रहा नहीं, चार विकेट निकाल दिए। अब मैं क्यों बोल रहा था कि वैसा बॉलर नहीं रहा, ये तो हो गया वन मैच वंडर। उसके बाद का परफॉर्मेंस देखो साइमन हार्मर का कितना बढ़िया वाला है, नहीं कि इतना अच्छा परफॉर्मेंस है कि विकेट ही नहीं आया एक, सिर्फ एक विकेट है इतने सारे मैचेस में हार्मर के नाम। बाकी लियम डॉसन डेफिनेटली एक ऑप्शन बनता है क्योंकि बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है लियम डॉसन, तो अगर रखना है तो। बाकी यहाँ से जो तीनों पेसर्स है ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक बनते ही हैं। अब आते हैं ज़रा इनके बेंच के ऊपर, तो I don't think देखो चेंज होगा, फिर भी अगर आप बेंच पर एक नज़र मारना चाहो तो ज़रूर मार सकते हो। स्वेन बॉल इनके पास में है, रोसिंगटन को ही खिलाएंगे नहीं मोस्ट प्रॉब्ली। उसके बाद में सेलेका है, गकमैन, सैरल एरवी और यहाँ से साइमलिन रहते हैं। मोस्टली सबको ही मौका मिला है सेलेका, एरवी और साइमलिन के अलावा। एरवी पता है लास्ट सीजन <laughs> ऐसा खिलाड़ी था जो ओपनिंग से हिल नहीं रहा था, अच्छा भी नहीं कर रहा था फिर भी नहीं हिल रहा था, बट उसके बाद में क्या हुआ, इस सीज़न तो मौका ही नहीं दिया एरवी को। बाकी डरबन की अगर हम बात करें तो डरबन सुपर जायंट्स भी जो जोबर के अगेंस्ट में उन्होंने प्लेइंग इलेवन खिलाई, सेम उसी के साथ में खेल सकते हैं। अब लास्ट मैच मैंने आपको बोला भी था कि डिकॉक ओपन कर सकता है और डिकॉक ने यहाँ से ओपनिंग की 23 और यहाँ से 20 इनका जो पिछले दोनों मैचेस का स्कोर है। बाकी आप सबको पता है डिकॉक उतनी अच्छी फॉर्म में पूरे सीजन में रहा नहीं है, बीस पच्चीस बीस पच्चीस बनाए, कभी कभार जीरो पर भी गया है। बाकी 83 एक ही स्कोर है जो पूरे सीजन में डिकॉक ने अच्छा किया है, बस उसके अलावा कुछ नहीं है। फिर आते हैं ब्रिट्जिक के बारी, अच्छी फॉर्म में तो चल रहा था, पिछले तीन मैच से थोड़ा सा डाउन हो गया है। बाकी यहाँ से जैसे स्मट्स है, ज़्यादा कुछ खास पिछले दो मैच से बैटिंग ने स्मट्स से नहीं, आ, नहीं किया है। स्मट्स ने आ, और भी नहीं कराया पिछले मैच में ना। उससे पहले ये जो सनराइजर्स के अगेंस्ट परफॉर्मेंस है, जीरो रन जीरो विकेट एक ओवर था। अब आपको एक और ट्विस्ट बताता हूँ, स्मट्स का इस ग्राउंड पर रिकॉर्ड हद से ज़्यादा ख़राब है, ख़राब नहीं है, हद से ज़्यादा ख़राब है, ठीक है। और यहाँ पर ही स्मट्स ने ज़ीरो भी बनाया जब खेला क्वालिफायर वन में तो ज़ीरो आया था। उसके बाद में भानुका राजपक्षे एक डिसेंट पिक, अगर आप थोड़ा सा अलग हटके जाना चाहो या बनता है आपके लिए डिसेंट है, थर्टी फाइव बनाए थे। उसके बाद में हेनरिच क्लासन ऑब्वियसली अच्छी फॉर्म में चल रहा है, मस्ट पिक यहाँ से बनने वाला है, as a C V C option भी अगर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी वियान मल्डर की तरफ से बढ़िया आ रहा है परफॉर्मेंस पिछले तीन मैच में, ठीक है, तीन में से दो में तो हाफ सेंचुरी है, फिफ्टी नाइन और फिफ्टी। बाकी विकेट्स की बात करूँ तो भाई ऐसा था, यहाँ एक दो एक दो ओवर डाल रहा था, यहाँ पर ओवर मिले और साथ साथ एक विकेट भी निकाल दिया वियान मल्डर ने। बाकी एज एन ऑलराउंडर ही वियान मल्डर को आप यहाँ से ट्रीट करके टीम में रख सकते हो। प्रीटोरियस की तरफ से परफॉर्मेंस ठीक है, एक एक विकेट था पिछले मैच में, दो ओवर डाले और दो विकेट यहाँ से मिले, बट ओवर्स की दिक्कत प्रीटोरियस के साथ में रहने वाली है कि पूरे ओवर डालेगा या नहीं डालेगा, क्योंकि इवन इनके ना जो फिफ्थ बॉलर या सिक्स्थ बॉलर आप जैसा भी समझो, प्रीटोरियस और केशव महाराज दोनों ने मिलकर पिछले मैच में चार ओवर डाले थे और बाकी सब भाई अपने कोटा पूरा करके गए थे, चाहे फिर वो रीस टॉपले हो, एक विकेट इन्होंने निकाला, जूनियर डाला तो भाई रुकता कहाँ है साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में बंदा, चार विकेट। पिछले मैच में इसको दो ओवर में ना तीस बत्तीस रन पड़ गए थे, उससे भी ज़्यादा ही पड़े थे, but still at the end match के ख़त्म होने के बाद में डाला के खाते में चार विकेट्स थे। इस तरीके की किस्मत है डाला की साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में। उसके बाद में यहाँ से नवीन उल हक है, दो विकेट इनके नाम भी रहे। आज बाकी दो विकेट वाली उम्मीद तो नहीं, बट हाँ एक विकेट या विकेट लेस ऐसा कुछ हो सकता है। तो इधर से पेसर्स के मामले में जूनियर डाला मस्ट पिक है, और उसके अलावा प्रीटोरियस आपके पास में एक डिसेंट ऑप्शन बनता है पिक करने के लिए। क्लासन है, मल्डर है, उसके बाद में यहाँ से क्विंटन डिकॉक है। बेंच की बात करूँ तो डी जॉर्जी बाहर, उसके बाद में नूर अहमद इनके पास में है नहीं, के, कीमो पोल है, काइल मेयर्स भी नहीं है, ग्लीसन भी इनके पास में नहीं है, ठीक है, ये तीनों तो है ही नहीं। और उसके बाद में सुब्रायन है, जैसन स्मिथ और ब्राइस पार्सन्स इनके पास में अवेलेबल है। आ, बाकी ओवर्स की बात की जाए तो वोरल है और उसके बाद में मार्को एंसन है जो कि नई बॉल के साथ में डालते हैं, यही दोनों डालते हैं, इधर से कोई चेंज होता नहीं है सच। डेथ बॉलिंग में आपको बैटमैन देखने को मिल जाएगा, आपको मार्को एंसन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से पैट्रिक क्रूगर के भाई देखो ओवर डालने का कुछ बनता तो नहीं है, बट कभी कभार ऐसा होगा ना कि हार्मर या फिर डोसन को रन पड़ गए तो क्रूगर को बॉलिंग मिल सकती है। इधर से रीस टॉपले नई बॉल के साथ में ऑब्वियसली डालता है। अब मैं क्यों बोलता हूँ कि ये जो दूसरी वाली जगह है ना, ये चेंज होती रहती है। कभी यहाँ नवीन उल हक देखने को मिलता है, कभी यहाँ मल्डर देखने को मिलता है, कभी यहाँ केशव महाराज देखने को मिल जाता है आपको, कभी यहाँ से जे जे स्मट्स को बॉलिंग करा दी जाती है। तो एक एंड से टोपले आता है, दूसरे एंड से किसी को भी ये लगा देते हैं किसी भी मैच में, वो भी बिना किसी लॉजिक के। ऐसा भी नहीं कि सामने लेफ्ट हैंडर्स था तो चलो हमने माना कि ऑफ ब्रेक लगाया गया, ठीक है, सामने वाला स्विंग नहीं खेल पाता शुरुआती ओवर में, तो यहाँ से मल्डर को या बोलते हैं कि नवीन उल हक को बॉलिंग दे दी, ऐसा तो कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से तो यहाँ से भाई दूसरे एंड से किसी को भी ये लगा देते हैं, एक एंड से टोपले आता है पावर प्ले बॉलिंग करने। और डेथ बॉलिंग की अगर बात की जाए तो ऑब्वियसली उसमें जूनियर डाला रहता है, उसमें यहाँ से आपको नवीन उल हक देखने को मिल जाता है। अब बॉलिंग के मामले में केशव महाराज और प्रीटोरियस के जो ओवर्स है वो यहाँ से थोड़े से आधे आधे भी हो जाते हैं, कभी कभार महाराज ज़्यादा प्रीटोरियस कम देखने को मिलेगा। बाकी उसके अलावा मल्डर अभी के लिए ऐसा है जिसके ओवर कट सकते हैं, अभी तो पूरे डाल रहे हैं, पिछले मैच में अच्छी बॉलिंग की थी, बट एक चीज़ है कि यहाँ से ये भी हो सकता है कि भाई महाराज पूरे चार करा दे और मल्डर और प्रिटोरियस यहाँ से मिलकर चार ओवर कराए। नेक्स्ट की बात करें तो तीन मैचेस खेले सनराइजर्स ने इस ग्राउंड पर, तीनों जीते हैं और दो तीन ही खेले यहाँ से, आ, क्या बोलते हैं, डरबन ने दो जीते एक हारे। उसके अलावा देखो बैटिंग से रन्स की बात की जाए तो उसमें क्विंटन डिकॉक है 26 मैच 636 रन है, 25 का एवरेज है। डेविड मलन के 9 मैच में 280 रन हो चुके हैं 35 के एवरेज के साथ में। बाउमा है 7 मैच में 180, 25 का एवरेज है। जेजे स्मट्स, देखो मैं क्या बोल रहा था, ख़राब नहीं बेहद ख़राब है स्मट्स का रिकॉर्ड जो इस ग्राउंड पर है। 15 मैच में मात्र एक सौ पचहत्तर रन है इसके नाम, पंद्रह मैच में बहुत ज़्यादा होते हैं। और इवन नॉट आउट भी नहीं जो एवरेज बढ़ा हुआ वो रियल एवरेज आपको दिख रहा है जो कि है ग्यारह दशमलव छः छः का। और इवन पिछले मैच में भी स्मट्स इस ग्राउंड पर जीरो पर आउट हो गया, उससे पहले भी स्मट्स एक बार इस ग्राउंड पर खेला तब भी ये रन नहीं बना पाया था। बाकी जैसन स्मिथ है छः मैच में एक सौ इकतालीस और ड्वेन प्रीटोरियस है ग्यारह मैच में एक सौ सत्ताईस। प्रीटोरियस के नाम भी रन्स नहीं है और ना ही स्मट्स के नाम में, बाकी सब के नाम चलो फिर भी ठीक है, डिसेंट रन आपको देखने को मिल जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन की बात करें, स्मट्स के हैं तेरह मैच में दस विकेट, बाटमैन के चार मैच में हो चुके हैं भाई दस विकेट्स इस ग्राउंड पर, डाला के छः मैच में आठ और प्रीटोरियस के हैं नौ मैच में यहाँ से सात विकेट्स। वहीं पर अगर हम हेड टू हेड की बात करें, चार मैचेस जिसमें तीन जीते हैं सनराइजर्स ने, एक है जो कि डरबन ने विन किया है। इस सीज़न ही इनके जो है तीन मैचेस हो चुके हैं, इस सीज़न ही आप इनके तीन देख रहे हो, पिछले सीज़न भी हुए थे मैचेस, ठीक है। बट हुआ क्या था कि नोट आउट, वो क्या बोलते हैं, नो रिजल्ट रहा था मैच इनका ना। बाकी देखो इस सीज़न वाले मैचेस का आप स्कोर कार्ड मैं बोलूँगा आप जानते होंगे तो आप पॉज करके भी देख सकते हो, वरना मैं एक मिनट बता देता हूँ आपको। तो थर्टीन ऑफ जनवरी को डरबन ने 225 बनाए, सनराइजर्स यहाँ से 190 ही बना पाई, जिसमें कि ब्रिडजक के तैंतालीस थे, डिकॉक के तेईस, स्मट्स ने उस मैच में 75 बनाए, दो विकेट प्रिटोरियस स्मट्स, एक विकेट महाराज और टोपले का था। वहीं पर एबल ने परफॉर्मेंस दिया था 65, 55 थे स्टब्स के, मार्करम के उनतीस, दो विकेट वोरल और एक विकेट था मार्को येंसन का। उसके बाद में ट्वेंटी जनवरी को वापस इनका मुकाबला हुआ रिवर्स फिक्चर, जिसमें कि सनराइजर्स ने बाजी मार ली चेज करते वक्त। उस मैच में ब्रिडजेक के वापस से रन थे 35, क्लासन के 31, मल्डर के 52, प्रीटोरियस के 23, एक विकेट टोपले और महाराज का था। आप देखोगे तो बॉलर्स में बड़ा ही कॉमन है, हरमन के 25, मार्करम के 38, स्टब्स ने वापस रन बनाए 66, स्टब्स ने इस मैच में भी 55 बनाए थे, येंसन के 24 थे, साइमन हार्मर के चार विकेट, बार्टमैन और वोरल के एक एक विकेट था। इकलौता जो चार विकेट हार्मर का है वो इसी टीम के अगेंस्ट में। और उसके बाद में यहाँ से सिक्स ऑफ फेब को सनराइजर्स ने 157 बनाए, डरबन चेज नहीं कर पाई। ये मुकाबला इसी सेम ग्राउंड पर था।
मलन के 63, मार्करम के 30, हरमन के 21, चार विकेट येंसन और बाटमैन और दो विकेट यहाँ से लियम डॉसन के थे। वहीं पर क्विंटन डिकॉक के 20, मल्डर के 38, क्लासन के 23। ये दोनों खिलाड़ी भी आपको ना बड़े कॉमन देखने को मिल जाते हैं तीनों ही मैचेस में, मल्डर और साथ ही साथ क्लासन भी, ठीक है, रन इनके ही देखने को मिल रहे हैं। वहीं पर नवीन प्रिटोरियस का एक एक विकेट, दो विकेट यहाँ से महाराज और डाला के थे। उसके बाद में आते हैं अपना नेक्स्ट निकलकर प्लेयर बैटल, तो जॉर्डन हरमन है जो कि महाराज के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है, तेम्बा बाउमा अगेंस्ट डाला तीन बार आउट हो चुका है, Tom Abell against Keshav Maharaj दो बार आउट हुआ है और David Malan against Ashton Agar दो बार आउट हो चुका है। एस्टन एगर आपको नहीं पता तो डरबन की टीम में, ठीक है, मार्कस स्टोइनिस का रिप्लेसमेंट आया था। आ, वहीं पर मैथ्यू ब्रिट्जक है जो कि बाटमैन के अगेंस्ट में दो बार आउट हुआ है और वियान मल्डर भी अगेंस्ट बाटमैन ही दो बार आउट हो चुका है पर पैंतीस बॉल में। टीम की बात करें तो टीम आपको ना बोल सकता हूँ कि थोड़ा सा बैलेंस आउट है टीम। क्लासन को रखा है, मल्डर को रखा है, ब्रिट्जक को रखा है। क्विंटन डिकॉक एक बड़ा ऑप्शन है जिनके ऊपर मैंने रिस्क लिया, चाहो तो यहाँ से रिप्लेस कर देना। उसके बाद में Pretorius, Markram, Marco Jansen, Baartman और वोरल हो गए, तीनों जो पेसर्स हैं उन्हीं को रखा है। महाराज और यहाँ से जूनियर डाला मेरे पास में। महाराज की जगह पर आपके पास में ऑप्शन है अगर किसी और के साथ में आप जाना चाहो। कैप्टन मैंने किया है मार्को एंसन को, वाइस कैप्टन मैंने किया है यहाँ से हेनरिच क्लासन को। वाइस कैप्टन के लिए आपके पास में ऑप्शंस में वियान मल्डर भी रहता है, आपके पास में बार्टमैन और जूनियर डाला भी है वाइस कैप्टन ऑप्शन के लिए। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से कर लो। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द, ठीक है।